अस्सलाम वालेकुम दोस्तों।
आज की स्टोरी है
बड़ी ही अच्छी। वो कैसे?
आइए देखते हैं।
ये स्टोरी है एक किसान की, जिसने जंगल के करीब
एक कैटल हाउस बना रखा था।
वहाँ पे उसने छोटे छोटे जानवरों के अलावा
तीन बड़े बैल रखे हुए थे।
किसान उनकी खूब खिदमत करता,
क्योंकि पास ही जंगल था।
और एक शेर का वहाँ से गुजर हुआ।
उसने जब ये मोटे ताजे बैल देखे
तो उसके मुंह में पानी भर आया। वो इनको खाना चाहता था, लेकिन उनका शिकार करना कोई आसान काम ना था, क्योंकि तीनों बैल इकट्ठे चुग रहे होते थे।
शेर खुद को बेबस महसूस करता मौका की तलाश में रहता।
और किसी मुनासिब शेर ने तरकीब सोची
कि किसी तरह इन बैलों में फूट पड़ जाए, फिर शिकार करना आसान होगा।
ऐसा करने के लिए उसने घोड़े की मदद ली।
घोड़े ने जाकर तीनों बैल को
अलग अलग कहा कि
दूसरे दो तुम्हें मारने का इरादा रखते हैं।
इस तरह तीनों बैल आपस में नाराज हो गए और अलग अलग हो गए।
यही वो मौका था
जिसका शेर इंतजार कर रहा था।
शेर ने पहले एक बैल पर हमला किया, फिर दूसरे और तीसरे पर, और फिर इस तरह उसने
तीनों का शिकार कर लिया। इससे हमें ये पता चला कि आपस में सलूक और मिलजुल कर रहना बहुत नुकसान से बचा सकता है।
इसी के साथ दोस्तों, अल्लाह हाफिज।
मिलते हैं किसी नई स्टोरी के साथ।